Guru ghasidas Vishwavidyalaya के अंदर mca course का कंप्लीट एडमिशन प्रोसेस आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। हम बहुत सारी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज को कवर कर चुके हैं mca course के लिए, like JNU, BHU, Delhi university, central university of Haryana और इसके अलावा हमने सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हिमाचल प्रदेश को भी कवर करा है। और आज हम कवर करने जा रहे हैं guru ghasidas vishwavidyalaya और हमारी पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई जिसके अंदर हम mca के सभी यूनिवर्सिटीज को कवर कर रहे हैं। तो डिस्क्रिप्शन में जाकर उस प्लेलिस्ट को आप अच्छे से देख सकते हैं। आज हम जो बात करेंगे स्पेसिफिकली guru ghasidas vishwavidyalaya के बारे में बात करेंगे, जहाँ पे आपको mca course करने को मिल रहा है। Department of computer science and information technology के अंदर ये कोर्स आपको करवाया जाता है, जिसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था 1990 के अंदर। बात करते हैं इसके eligibility criteria के बारे में, तो यहाँ पे आपके पास ग्रेजुएशन के अंदर 50% मार्क्स होने चाहिए। मैक्सिमम एज है 27, बट यहाँ पे जो 50% आपकी ग्रेजुएशन मांगी जा रही है वो कौन सी मांगी जा रही है? BSc, BTech, BCA, any graduation with pure and applied sciences आपके पास सब्जेक्ट रहा है। रेलेवेंट इंजीनियरिंग सब्जेक्ट्स आपके पास रहे हैं with computer science, information technology as one subject आपके अगर ग्रेजुएशन में या फिर 10+2+4 पैटर्न में रहा है तो आप यहाँ पे mca course के लिए एलिजिबल हैं एडमिशन लेने के लिए। इसके बाद हम बात करते हैं इसके एडमिशन प्रोसेस के बारे में, तो स्टेप बाय स्टेप समझने की कोशिश करेंगे किस तरीके से यहाँ पे एडमिशन होता है। तो इनिशियली आप लोगों को CUET PG का एग्जाम देना पड़ेगा, तभी आपको यहाँ पे एडमिशन मिल सकता है, जिसके अंदर भी आप लोगों को SCQP09 का कोड का एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ता है। अभी SCQP09 क्या होता है इसको मैं डिटेलिंग में भी आपको समझाने वाला हूँ। उससे पहले मैं आप लोगों को इनिशियली इनकी वेबसाइट दिखा देता हूँ और किस तरीके से इनका एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट होता है वो देख लीजिए। तो ये है आप लोगों की guru ghasidas vishwavidyalaya की वेबसाइट, ठीक है। यहाँ पे आके इनका एप्लीकेशन फॉर्म आपको फिल करना पड़ेगा, लेकिन उससे पहले सबसे पहले आपको फॉर्म फिल करना पड़ेगा CUET PG की वेबसाइट का। अगर आपने ये फॉर्म नहीं फिल करा है तो आपको वहाँ पे एडमिशन नहीं मिल सकता, यानी कि guru ghasidas vishwavidyalaya में एडमिशन नहीं मिल सकता। ये मैंडेटरी है CUET PG का एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना। अब इसका एप्लीकेशन फॉर्म नहीं आया है, एंड ऑफ दिसंबर या फिर जनवरी फर्स्ट वीक में आएगा, मैं आपको इन्फॉर्म जरूर कर दूंगा। फाइन। तो जैसे ही आप देखते हैं guru ghasidas vishwavidyalaya के लिए, तो यहाँ पे आपको कौन सा कोर्स कोड देना पड़ रहा है, SCQP09। अब आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा इसका एडमिशन का प्रोसेस। तो सबसे पहले आपने क्या करा, CUET PG का एप्लीकेशन फॉर्म फिल करा। Then उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के बाद आपको एग्जाम देना है SCQP09 का। Then उसके बाद आपको एग्जाम देने के बाद अप्लाई करना है guru ghasidas vishwavidyalaya की वेबसाइट पे। वहाँ पे on based of your CUET PG merit MCA का आपको एडमिशन मिल जाएगा। अगर आपका अच्छा स्कोर है, आप कंसिडर हो रहा है आपका स्कोर, जितने भी स्टूडेंट ने अप्लाई करा है उनमें अगर आपका नाम आ रहा है तो आपको फिर उसके बाद अपनी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवानी है, फीस पेमेंट करनी है और कॉलेज के अंदर जाके फाइनली अपनी यूनिवर्सिटी के अंदर जाके अपनी रिपोर्टिंग आपको करनी है। तो ये प्रोसेस रहता है आप लोगों का एडमिशन का। आपको भरना ही पड़ेगा फॉर्म। अगर आप ये सोच रहे हैं कि मैं सिर्फ सिर्फ SCQP09 दूंगा CUET के अंदर मेरा एडमिशन हो जाएगा, ऐसा नहीं है। आपको guru ghasidas vishwavidyalaya के अंदर भी एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना ही पड़ेगा। इस तरीके से आप जितनी भी यूनिवर्सिटीज में एडमिशन लेना चाह रहे हैं उनका भी आपको सेपरेट फॉर्म फिल करना पड़ता है, लेकिन कोर्स कोड सेम ही रहेगा SCQP09 for Delhi university, BHU, JNU, जहां पे भी आप अप्लाई करेंगे कोर्स कोड एक ही रहने वाला है। दो साल का यहाँ पे mca course देखने को मिलेगा। टोटल नंबर ऑफ seats है 75। Then fees structure के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं mca course का जो फीस है वो आप लोगों का यहाँ पे सेमेस्टर वाइज दिया हुआ है। तो ये आपका 14,700 फर्स्ट सेमेस्टर का, सेकंड का है 12,150। तो टोटल ओवरऑल आप लोगों का हो जाता है 26,000 फर्स्ट ईयर की फीस हो जाती है और 24 यानी 25,000 अप्रोक्सीमेटली आपकी सेकंड ईयर की फीस हो जाती है। तो कुल मिला के आप लोगों की जो फीस होती है लमसम लगा के चलिए 55,000 के आसपास आप लोगों का जो है फीस स्ट्रक्चर guru ghasidas vishwavidyalaya के अंदर रहने वाला है। तो ये तो हुआ इनका अपना फीस स्ट्रक्चर। अब बहुत सारे स्टूडेंट जो है सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ को टारगेट इसलिए करते हैं कि उनका लो फीस स्ट्रक्चर होता है और उसके कंपैरिजन में आरओआई और दूसरा एमेनिटीज़ बहुत अच्छी मिल जाती है। कैंपस का जो एनवायरनमेंट होता है, कैंपस बहुत ही बड़ा होता है, फैसिलिटीज़ ए टू जेड जो है चीज़ें आप लोगों को इन कैंपस ही मिल जाती है। और हम S C Q P zero nine के एंट्रेंस एग्जाम का सिलेबस अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से आपको एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन करनी है, एंट्रेंस एग्जाम के लिए क्या क्या चीज़ें पूछी जाती है। तो यहाँ पे सबसे पहले इस कोर्स कोड को आप दिमाग में डाल लीजिए, अगर आई एम सी में एडमिशन चाहिए तो S C Q P zero nine ही आप लोगों को जो है CUET PG exam में अच्छे से पढ़ना है। अब इस एग्जाम के पैटर्न के बारे में बात करते हैं। मैं अकॉर्डिंग टू 2024 बात कर रहा हूँ, 25 में भी यही रहने वाला है, यही चल रहा है काफ़ी टाइम से मैं देख रहा हूँ। लेकिन सिलेबस के अंदर मैं आपको बताता हूँ 2024 के अंदर थोड़े से स्लाइड चेंजेस इन्होंने स्टार्टिंग में करे थे, बाद में उसको इन्होंने रिप्लेस कर दिया। यानी कि पहले इन्होंने क्या करा, डीएसए और कोर जो कंप्यूटर्स है वो भर दी थी, लेकिन स्टूडेंट्स ने बोला कि हम इतना डिटेलिंग में नहीं पढ़ के आए, अदर बैकग्राउंड वाले स्टूडेंट्स नहीं पढ़ पा रहे थे सिलेबस को। तो उन्होंने क्या करा, यहाँ पे तीन सेक्शन के अंदर एग्जाम को डिवाइड करा, मैं आपको अभी दिखा दूंगा। तो करेक्ट आंसर पे आपको यहाँ पे जो है 4 मार्क्स मिलेंगे, 75 टोटल क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जाएंगे। पहले यहाँ पे जो है आपके 100 क्वेश्चन आ रहे थे, अब इसको 75 कर दिया गया है, डोमेन स्पेसिफिक पूछा जा रहा है जो भी पूछा जा रहा है। देन उसके बाद माइनस वन का आप लोगों का डिडक्शन होता है, नेगेटिव मार्किंग रहती है। 105 मिनट का आपका एग्जाम होने वाला है। इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही आप अपना जो है एग्जाम अपना दे सकते हैं। फाइन, ये चीज़ आप लोगों को समझ में आ गई एग्जाम के पैटर्न के बारे में। S C Q P zero nine जैसी आप ऑप्ट करेंगे आपको 75 क्वेश्चन मिलेंगे आपके एग्जाम के अंदर। अब ये 75 क्वेश्चन बहुत ही यहाँ पे आप लोगों को टफ देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि 75 क्वेश्चन के लिए आप लोगों को जो सिलेबस मिलने वाला है बहुत ही ज़्यादा वास्ट मिलने वाला है। चलिए अब बात करते हैं इसके सेक्शंस के बारे में। जैसे कि मैंने आपको बताया कि भाई सिलेबस पे काम करा गया है, तो यहाँ पे फर्स्ट सेक्शन होता है आप लोगों का थिंकिंग एंड डिसीजन मेकिंग, जो कि लॉजिकल रीजनिंग, एनालिटिकल रीजनिंग का पार्ट होता है। दूसरा है आप लोगों का मैथमेटिक्स आप लोगों से पूछी जाती है। अब क्लास ट्वेल्थ की मैथमेटिक्स होती है थोड़ी सी एडवांस लेवल के अंदर। अब तीसरा सेक्शन होता है आप लोगों के 75 क्वेश्चन के अंदर कंप्यूटर। अब यहाँ पे आप सोचेंगे तीन सेक्शन है तो 75 को हम जो है तीन पार्ट में डिवाइड कर देंगे, 25 25 25, तो ऐसा नहीं है, यूनिफॉर्मली डिवाइड नहीं होता। आप लोगों से कहीं से भी कुछ भी पूछा जा सकता है और ये वेरी करता है, कभी रीजनिंग के कम क्वेश्चन आते हैं, कभी मैथ्स के ज़्यादा आ जाएंगे, कभी कंप्यूटर्स के उससे भी ज़्यादा आ जाएंगे। तो ये ऐसा कुछ फिक्स नंबर ऑफ क्वेश्चंस नहीं है तीनों सेक्शंस के अंदर, आपको तीनों ही सेक्शन के अंदर अपने आप को मास्टर करना ही पड़ेगा। You have to excel yourself in these three sections. अब बात करते हैं सबसे पहले सेक्शन के बारे में, जो कि है आप लोगों का लॉजिकल रीजनिंग वाला पार्ट। इसके अंदर आपको creative thinking, unfamiliar relationships, verbal reasoning, finding patterns, trends and assessment of figures and diagram पढ़ना होगा। अभी हम इस सिलेबस को और अच्छे से गो थ्रू करें। मैं आप लोगों को बोलना चाहूंगा जो भी स्टूडेंट एमसीए के एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हैं वो Higher Education के साथ जुड़ के इसके एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन काफी अच्छे से कर सकते हैं। हम मोर देन 35 यूनिवर्सिटीज को कवर कर रहे हैं सिंगल एग्जाम के अंदर, और आपको जान के हैरानी होगी कि अभी सभी यूनिवर्सिटीज जो है CUET PG के एग्जाम के बेसिस पे एडमिशन नहीं ले रही है। जैसे कि जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी आज की डेट में भी अपना खुद का एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट कराती है। इसके अलावा आईपी यूनिवर्सिटी जो कि दिल्ली की स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, यहाँ पे भी आपको आज की डेट में एमसीसीटी का एग्जाम देना पड़ता है। इसके अलावा बहुत सारी ऐसी यूनिवर्सिटीज़ है जो आप लोगों को अपने खुद के एंट्रेंस एग्जाम के बेसिस पे एडमिशन देती है। तो हम उन सभी यूनिवर्सिटीज़ का एक सिलेबस यहाँ पे कवर कर रहे हैं ताकि आप लोगों को कॉन्फिडेंस मिले, वन ऑन वन इंटरेक्शन मिलता है हमारी फैकल्टीज के साथ, डेली लाइव क्लासेस, सभी आपके डाउट सॉल्व करे जाते हैं रिगार्डिंग द एडमिशन प्रोसेस। और आप लोगों का कोई भी रिगार्डिंग द लेक्चर डाउट है तो हमारे फैकल्टीज के साथ कनेक्ट करके आप उसको क्लियर कर सकते हैं। तो देर किस बात की, अभी जाइए, डिस्क्रिप्शन में इसका आपको लिंक मिल जाएगा। आप दो इंस्टॉलमेंट में भी कोर्स को जो है परचेज कर सकते हैं और अगर आप वन टाइम पेमेंट करते हैं तो आपको ये हमारा एक स्पेशल डिस्काउंट में मिल सकता है। तो आपको करना क्या है, Higher Education की Application डाउनलोड करिए, डेमो क्लासेस को देखिए, डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको डेमो का फॉर्म भी दे दिया है, आप उस फॉर्म को फिल करिए। हमारे काउंसलर्स आप लोगों को प्रॉपर हेल्प करेंगे आपके ड्रीम यूनिवर्सिटी में mca course में एडमिशन लेने के लिए। चलिए बात करते हैं अपने सिलेबस की तरफ वापस से जाते हैं। अब बात करते हैं रीजनिंग के बारे में जो कि हम बात कर रहे थे। तो यहाँ पे आप लोगों को एक ही सेक्शन के अंदर बहुत सारे टॉपिक्स इन्होंने इजीली मेंशन कर दिए, लेकिन यहाँ पे समझना पड़ेगा ये सेक्शन बहुत ही वास्ट है। अगर हम रीजनिंग के बारे में बात करें, ज्योमेट्रिकल डिजाइन एंड आइडेंटिफिकेशन, then ऊपर आप देखेंगे यहाँ पे फिगर्स एंड डायग्राम्स हो जाता है, सेलोजिज्म आप लोगों से यहाँ पे पूछा जा रहा है, देन यहाँ पे आपको नंबर सीरीज और आपका वर्ड एनालॉजी, काफ़ी सारे टॉपिक जो है इन्होंने मेंशन यहाँ पे कर दिए। जैसे कि देखेंगे यहाँ पे letters, words, number and figures, इसके अंदर भी आपको डिफ्रेंशिएट करने के लिए आपको क्वेश्चन आंसर पूछे जाएंगे। तो एक तरीके से लॉजिकल रीजनिंग का सेक्शन भी अपने आप में काफ़ी ज़्यादा जो है टॉपिक्स को लेके चल रहा है। सेकंड सेक्शन आपका होता है मैथमेटिक्स का, जिसके अंदर आप लोगों से क्लास ट्वेल्थ की मैथमेटिक्स का एक हायर वर्जन पूछा जाएगा। थोड़ा सा ऑफकोर्स आप लोगों ने काफ़ी टाइम से नहीं पढ़ा होगा, क्योंकि अगर आप किसी भी ग्रेजुएशन फील्ड से आ रहे हैं तो इन टॉपिक्स को वो फर्स्ट सेमेस्टर में कवर कर लेते हैं और काफ़ी टाइम तो स्टूडेंट्स को फर्स्ट सेमेस्टर में भी देखने को नहीं मिलता। बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ जो है आज की डेट में डिस्क्रीट मैथमेटिक्स पढ़ा रही हैं। तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे क्लास ट्वेल्थ की set theory, probability and statistics, algebra, coordinate geometry and calculus, जो कि बहुत सारे स्टूडेंट्स का फेवरेट टॉपिक होता है। जो स्टूडेंट काफ़ी जो अपना मैथ्स में इंटरेस्ट रखते हैं उनको ये इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन पढ़ने में बहुत ही मजा आता है। कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिनको इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन में मजा नहीं आता, लेकिन उनकी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है and probability again it's a very interesting topic. तो मैथमेटिक्स के अंदर आपको पढ़ना ही पढ़ना है। अगर आपने पहले मैथ्स पढ़ी है, नो मैटर कि आपने पढ़ी है अच्छे से, तब भी आपको एक बार दोबारा से इसको स्क्रैच से पढ़ना ज़रूरी है। अगर आपका नॉन मैथ्स बैकग्राउंड है तो भी हम आपको प्रॉपरली हेल्प करने वाले हैं। बिल्कुल ही स्क्रैच से आप लोगों को इसका सिलेबस जो है हम कवर करवाएंगे ताकि आप लोगों को कहीं पे भी दिक्कत ना आए, आपको कॉन्फिडेंस फील होगा एग्जाम को लेके। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट सोचते हैं यार तीन सेक्शन आ रहे हैं, इसमें से मेरा तो यार रीजनिंग तो मैंने पढ़ी नहीं पहले, और दूसरा मैंने मैथमेटिक्स को पढ़े काफ़ी टाइम हो गया, कंप्यूटर्स का मेरे को आता है, तो एक सेक्शन के भरोसे तो भैया आपका एग्जाम जो है क्लियर नहीं होने वाला। आपको तीनों सेक्शन के अंदर मेहनत करनी पड़ेगी। हर, हर एक स्टूडेंट जो भी यहाँ पे देखेगा सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के अंदर बहुत ही लिमिटेड सी सीट्स होती है। किसी सेंट्रल यूनिवर्सिटी के अंदर आपको पचहत्तर सीट्स मिलेंगी, किसी में पच्चीस मिलेगी, किसी में तीस मिलेगी। और mca करने से पहले जो भी स्टूडेंट बीसीए कर रहा है उसके लिए नंबर ऑफ यूनिवर्सिटीज़ प्राइवेट भी बहुत सारी है। तो यहाँ पे आप लोगों को देखना है कि अगर आपको सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में अपनी जगह बनानी है, कम फीस में अपना mca कंप्लीट करना है, आफ्टर एनआईटी अगर आप एक बेस्ट ऑप्शन देख रहे हो तो आपको अगर ये सिलेबस देखने को मिल रहा है तो ये कहीं ना कहीं निमसेट के सिलेबस के कंपैरिजन में थोड़ा जो है आपका इजी सिलेबस यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा। अब बात करते हैं कंप्यूटर्स के बारे में। तो कंप्यूटर्स के अंदर आपके अगेन यहाँ पे भी अपने आप में तीन सेक्शंस दिए गए हैं, operating system, data structure and digital fundamentals. ये तीन सेक्शन आप लोगों के कंप्यूटर्स में पूछे जाने वाले हैं। अब मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था कि भाई पहले क्या करा था, जब सिलेबस लेके आए तो इन्होंने डीएसए डेटा स्ट्रक्चर को बहुत ज़्यादा जोर दिया, उसी को बहुत बड़ा सेक्शन बना दिया था। बाकी इन्होंने जो हमारा बेसिक कंप्यूटर है उसको हटा दिया था। लेकिन बाद में स्टूडेंट्स ने बोला कि भाई हम जो है नहीं कर पाएंगे इतना, तो यहाँ पे सिलेबस दोबारा से आपका चेंज करा गया और अगेन आप लोगों का बैक टू बेसिक्स एक जो है सिलेबस बनाया गया। अब यहाँ पे आप देखेंगे operating system it's a part of your computer fundamentals. इसमें आप लोगों को कुछ भी प्रैक्टिकल चीज़ नहीं है, कोई कोडिंग की बेसिक नॉलेज नहीं चाहिए। बहुत सारे स्टूडेंट सोचे कि मेरे को कोडिंग नहीं आती, मैं एग्जाम नहीं दे पाऊंगा, लेकिन यहाँ पे कोडिंग के बारे में कुछ पूछा ही नहीं जा रहा। It's only a fundamental thing, functions हो गया, प्रोसेसेस हो गया। और अगर आपके पास क्लास ट्वेल्थ के अंदर आईपी या फिर कंप्यूटर साइंस रहा है तो आप ईजिली इस सेक्शन को एक्सेल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने काफ़ी टाइम से नहीं पढ़ा, नो वरीज, हमने ये सारे के सारे टॉपिक्स के ऊपर हमारे पास अपनी क्लासेस करवाई हैं, आपको यहाँ पे हम प्रॉपर सपोर्ट देने वाले हैं। Types of memory, virtual memory, file system, DOS, Unix, Windows, ये सभी जो पार्ट है ऑपरेटिंग सिस्टम के पार्ट है, जिसको हमने काफ़ी अच्छे से जो है क्लियर करा है। डेटा स्ट्रक्चर के बारे में बात कर लेते हैं तो डीएसए की आप लोगों को जो है नॉलेज होनी चाहिए, इसको लेके भी हमने डिटेलिंग के अंदर एक एक चीज़ को पढ़ाया है। और डेटा स्ट्रक्चर के साथ साथ में आप डेटा स्ट्रक्चर का यूज़ कैसे करते हैं उसका प्रैक्टिकल भी हमने जो अपनी क्लासेस में आप लोगों को करके दिखाया है, ताकि अगर आप एक बार प्रैक्टिकल ही देख लेंगे तो आप लोगों को आंसर करने में काफ़ी ज़्यादा आसानी यहाँ पे हो जाती है। डिजिटल फंडामेंटल के बारे में बात कर लेते हैं तो data types, number system, complement, fix floating points, representation, error detection codes, ये मोस्टली आप लोगों ने देखा होगा क्लास ट्वेल्थ के अंदर आपको सीएस के अंदर या फिर आईपी में पढ़ाया गया होगा, जिसमें जो स्टूडेंट देखेंगे बूलियन अलजेब्रा, ठीक है, लॉजिकल गेट्स हो गया, नंबर सिस्टम कन्वर्जन हो गया, multiplex, registers, counters, memory units, ये it's a part of your digital fundamentals. Even मैं बोलूँगा यहाँ पर डिजिटल फंडामेंटल्स लिखा है, ऑपरेटिंग सिस्टम भी कहीं ना कहीं अपना जो है फंडामेंटल का ही एक पार्ट कहलाता है। तो ये तीन सेक्शन है जिनके अंदर आप लोगों को मेहनत करनी है। अब आप लोगों को बताना है कमेंट सेक्शन में आपका कौन सा फेवरेट सेक्शन है जो आप लोगों को ईजी लग रहा है, आप अच्छे से कर सकते हैं। और इवन अगर आपने कोई भी चीज़ ऐसी है जो कि बहुत टाइम से नहीं पढ़ी है, आप लोगों के पास कम से कम भी सात से आठ महीने का टाइम है। आप किसी भी स्टेज पे इस वीडियो को देख रहे हो, अगर आज की डेट में भी आप देख रहे हो और एग्जाम के अंदर बीस दिन भी रह गए हैं तो भी आपको गिव अप नहीं करना। आपको एक एक्सपीरियंस के तौर पे ही चाहे देख लीजिए, लेकिन आपको एग्जाम जरूर देना चाहिए। काफ़ी सारे स्टूडेंट तो एडमिशन को छोड़ के सिर्फ और सिर्फ एक्सपीरियंस के बेसिस पे भी अपना एंट्रेंस एग्जाम देना चाहते हैं। तो आप लोगों को यहाँ पे अच्छे से तैयारी करनी है, डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट आपको एडमिशन मिल सकता है अगर आपने इस पर जोर दिया है। एप्टीट्यूड का सेक्शन है, ये हर आप लोगों को एग्जाम में देखने को मिलेगा ही मिलेगा, it's a very common thing. लेकिन अगर आप अपने फील्ड में अगर जाना चाह रहे हो, एमसीए करना चाह रहे हो, तो आपको अपने बेसिक्स जो है अच्छे से आने चाहिए। बस इतना सा एग्जाम की स्ट्रेटेजी है। सो I hope ये वीडियो आप लोगों को यूजफुल लगी। वीडियो यूजफुल लगी तो लाइक जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Bye bye, take care, thank you so much.